हेलो एवरिवन वेलकम टू स्टडी एक्स्प्लोजन आज हम टाइम एड वर्क की नेस्ट टाइप करने जा रहे हैं जो बेज़ दिनों के बाद कुछ आदमी शोड के चले जाते हैं जान कुछ आदमी जाइन हो जाते हैं इस तरह के कॉशन करेंगे आज हम ठीक है तो 16 डेज में पूरा करता है दे बर्क टूगैदर फार फोर डेज कहते हैं कि दोनों मिलके चाल दिन काम करते हैं तो बताओ जो काम रह गया वह कितना रह गया तो सबसे पहले हम टोटल काम निकाल लेंगे 12 और 16 का एलसिम क्या होगा 48 जानि कि हमें टोटल काम मिल गया कितना 48 तो हम जहां से एपिसेंसी निकाल लेंगे एक दिन का काम P का कितना होगा अगर P 12 दिन में पूरा काम 48 काम कर रहा है तो एक दिन का काम कितना होगा 12 इंटू 4 करेंगे 48 आ जाएगा 16 इंटू 3 करेंगे 48 आ जाएगा तो हम जहां से जे बता सकते हैं कि P प्लस Q का एक दिन का क काम कर रहें लेकिन नहोंने बोला है कि यहां डौनमों मिलके कितने दिन काम कलते हैं काम बच गया 20 ठीक है 20 काम बचा है कितने में से टोटल में से टोटल कितना था 48 तो 20 बाइ 48 यह आपको आ जाएगा 5 इंटू 4 करेंगे 20 12 इंटू 4 करेंगे 48 तो 5 बाइ 12 काम पीशे बच गया और यही उन्होंने पूशा था तो इस क्वेशन का राइट अंसर होगा आप्शन सी आई होब कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो नेस्ट कॉशन देखे ए एलोन केंडू एपी साब बरक इन 35 डेज एंड बी एलोन केंडू इट इन 14 डेज कहते हैं कि अकेला एक किसी काम को 35 डेज में पूरा करता है और अकेला भी सेम काम को 14 डेज में पूरा करता है कहते हैं कि दोनों मिलकर अगर पांच दिन काम करें तो बताओ कितना बरक पीशे रह जाएगा तो सबसे पहले हम टोटल बरक निकालने के लिए हमें 35 और 14 का एलस्यम निकालना होगा तो 35 और 14 का एलस्यम होगा 70 अब जो बच्चे इस वीडियो को फर्स टाइम देख रहे हैं वह सबसे पहले एक दिन का काम कितना हो रहा है दो तब 35 AeeeeTU करेंगे 70 आजाएगा तो B 14 देख में 70 काम करेंगा जाने कि एक दिन में फाइव काम करेंगा तो 14 D का काम कितना होगा 5 into 7 कितना 35 थर्टी फाइब काम हो गया कितने दिनों में 5 दिनों में काम टोटल है कितना 70 उन्होंने ये पूशा है कि काम पीशे इतना बचा है तो 70 में से 35 जाएगा तो पीशे 35 ही रहेगा तो 70 का 35 होगा आदा ठीक है जानि हम यह कह सकते हैं कि हाफ काम हो गया और हाफ काम पीशे रह गया according to option हाफ हो गया इस question का right answer option C next question देखिए P can do a work in 10 days Q can do the same work in 15 days if they work together for 5 days how much of the work will they complete कहते हैं P अपना काम 10 दिन में पूरा करता है same काम को Q 15 दिन लगाता है if they work together for 5 days अगर दोनों मिलके 5 दिन काम करें how much of the work will they complete तो कितना काम है complete कर देंगे 5 दिन में ठीक है तो सबसे पहले 10 और 15 का ऐलस्यम होगा 30 जाने कि 30 होगा टोटल काम जिसको P 10 दिन में कर रहा है तो P का 1 दिन का काम क्या होगा 3 अगर आपको यह समय नहीं आ रहा 3 कहां से आ रहा है तो आप 10 का multiply कुछ ऐसे नंबर से करिए जिससे 30 बन जाए तो 10 इंटो 3 करेंगे 30 इसी तरह से 15 इंटो 2 करेंगे तो 30 बन जाएगा जहां से हम यह बता सकते हैं कि अगर Q 15 दिन में अगर दोनों मिलके काम को 5 दिन करें तो P का एक दिन का काम कितना है 3 और Q का एक दिन का काम है 2 ठीक है तो दोनों का मिलके एक दिन का काम कितना है 5 एक दिन काम होगा 5 तो काम करना कितने दिन है 5 तो 5 इंटो 5 करेंगे 25 तो हम जह बता सकते हैं कि उन्होंने 25 को 5 काम को complete कर दिया 5 दिनों में, तो काम था कितना total? 30. तो हम जे बता सकते हैं 30 में से 25 काम complete कर दिया, जही उन्होंने पूशा था, अब 25 by 30 option में नहीं है, but 5 into 5 करेंगे 25 होगा, 5 into 6 करेंगे 30, तो हम जे बता सकते हैं कि काम कितना complete हो गया 5 by 6, 5 by 6 का मतलब होता है 6 total काम है तो 6 में से 5 complete हो गया अगर जहां से जे भी पूशा होता कि how much work left तो तब आ जाता 1 by 6 क्योंकि 6 में से 5 हो गया है और 6 में से 1 रह गया है तो इस question का right answer किया है option D next question देखिए A can finish a work in 30 days and B can finish the same work in 20 days कहते हैं कि A अपने काम को 30 दिन में पूरा करता है और B सेम काम को 20 दिन में पूरा करता है ठीक है A कितने दिन में पूरा कर रहा है A कर रहा है 30 दिन में और B उसी काम को 20 दिन में पूरा कर रहा है A and B do the work together for 6 days कहते हैं कि A और B दोनों मिलके काम को 6 दिन करते हैं and after that A left the work और 6 दिन के बाद मतलब 7 दिन से A काम को short देता है In how many days B will complete the remaining work तो बताओ बचा हुआ काम B कितने दिनों में पूरा करेगा ठीक है तो सबसे पहले A काम को 30 दिन में करता है अकेला सेम B उसी काम को 20 दिन में करता है तो पहले हम total काम निकालने के लिए हमें LCM निकालना होगा 30 और 20 का LCM होगा 60 तो जहां से हम Efficiency निकाल लेंगे 30 इंटू 2 जानिकि A एक दिन में 2 काम करेगा उसी तरह से B एक दिन में 3 काम करेगा 20 इंटू 3 करेंगे 60 और 30 इंटू 2 करेंगे 60 आ जाएगा ठीक है अब उन्होंने next line में बोला A and B do the work together for 6 days देखिए A और B का एक दिन का काम कितना होगा 5 2 प्लस 3 करेंगे 5 बट उन्होंने ये बोला है कि A और B दोनों मिलके 6 दिन काम करते हैं अगर एक दिन 5 काम हो रहा है तो 6 days का कितना होगा 5 इंटू 6 करेंगे 30 टोटल काम था 60 तो 60 में से 30 काम दोनोंने मिलके कर दि दिया है इस काम को B कितने दिन में करेगा तो B का एक दिन का काम कितना है 3 तो 30 काम करने के लिए B को कितना समय लगेगा 30 by 3 करेंगे 10 days 10 इंटू 3 करेंगे 30 आ जाएगा ठीक है तो इस question का right answer होगा 10 option C होगा इस question का right answer जहां फिर हम जे कह सकते हैं कि B बचा हुआ काम 10 दिन में पूरा करेगा I hope कि आपको अच्छे से समझ आ रही हो ठीक है next question देखिए A and B working together can complete a work in 10 days कहते हैं कि A और B दोनों एक साथ काम को 10 दिन में पूरा करते हैं C alone can complete the same work in 14 days कहते हैं कि अकेला C उसी काम को 14 दिन में पूरा करता है if A, B and C work together कहते हैं कि अगर A, B और C तिनों मिलके काम को करेंगे then how many days will they take to complete 3-5th आफदा same work तो बताओ तिनों मिलके काम का 3-5th हिस्से को कितने दिनों में पूरा करेंगे ठीक है तो देखिए A प्लस B दोनों मिलके काम को 10 दिन में पूरा करते हैं उसी काम को अकेला C 14 days में तो सबसे पहले हम बर्क निकाल लेंगे 10 और 14 का एलसिम क्या होगा 70 जानिकि हम जे कह सकते हैं कि A और B 70 बर्क को 10 दिन लगाते हैं तो एक दिन का बर्क कितना हो जाएगा A और B का 7 उसी तरह से अकेले C का एक दिन का काम कितना होगा 14 into 5 तो जहां से ये आ गया आपका 7 प्ल C तीनों का एक दिन का काम ठीक है अब उन्होंने बोला है इफ A, B and C बर्क टूगैदर अगर तीनों मिलके काम को करेंगे तो काम का 3 फिफ्थ हिस्सा कितने दिनों में पूरा होगा तो तीनों मिलके करेंगे तो 70 काम है 70 by 12 आ जाएगा into काम का क्या करना है 3 फिफ्थ हिस्सा तो 7 into 2 होगा 14, 2 into 2 होगा 4 तो right answer क्या आजाएगा 7 by 2, option B होगा इस question का right answer, देखिए मैं आपको पूरा math trick से करवाने जा रहा हूँ, trick से ही करवा रहा हूँ ठीक है और मैं कोशिश कर रहा हूँ, elsium method से ही आपको maximum math के chapter पढ़ाए जाएं, जो इस वीडियो को first time देख रहे है ताकि उनको आने बाली हर एक notification साथ साथ मिलती जाए, ठीक है और जो complete math पाणना चाहते हैं, वो number system से start करें, और मैं उनको यही बताना चाहूँगा कि वो साथ साथ notes बनाते जाएं, ठीक है, आप साथ साथ notes बनाते जाओ, साथ में आपको PDF मैं आपको, जे PDF भी आपको provide करव करवा रहा हूँ, और साथ में और भी PDF क्वेशनों के लिए मैं आपको telegram channel पर provide करवा रहा हूँ, ठीक है, telegram channel का नाम भी study explosion है, आप उसको भी join कर लिजिए, ताकि आपको और subject की भी PDF साथ साथ मिलती जाए, ठीक है, next question देखिए, A and B can do a piece of work in 45 and 40 days respectively, कहते हैं कि A और B किसी काम को 45 और 40 days में पूरा करते हैं, जिसमें A करता है 45 days में और B उसी काम को 40 days में पूरा करता है, ठीक है, they begin the work together, कहते हैं, दोनों काम को एक साथ start करते हैं, but A left the work after some days, कुछ दिनों के बाद A शोड के चला जाता है, and B alone finished the remaining work in 23 days, और बचा हुआ काम B करता है 23 days में, after how many days did A leave, तो बताओ A कितने दिनों के बाद काम को शोड के चला जाता है, ठीक है, तो देखिए, मान लिजिए, जहां से लेकर जहां तक total काम था, जहां से लेकर जहां तक total काम था, और मान लिजिए, कुछ दिनों के बाद A A और B दोन्नोंने काम स्टार्ट किया है, और कुछ दिनों के बाद A ने शोड दिया है, मान लिजिए, जहां पर A ने शोड दिया है, और इस काम को किया है, और B ने इस काम को कितने दिनों में किया है, 23 days में, ठीक है, तो उन्होंने पूशा है, कि after how many days did A leave, तो A ने जहां पर शोड़ा है तब कितने दिन हुए थे जानि कि जहां पर बताना है कितने दिन हुए थे ठीक है तो देखिए इस क्वेशन को किस तरह से हम करेंगे सबसे पहले हम टोटल बर्क निकाल लेंगे टोटल बर्क होगा 45 और 40 का एल्सियम होगा 360 360 होगा एल्सियम जानि की टोटल बर्क जहां से हम जे बता सकते हैं कि एक एक दिन का काम होगा 45 इंटू 8 करेंगे 360 होगा इसी तरह से 40 इंटू 9 करेंगे 360 होगा और B का एक दिन का काम आ जाएगा 9 अब B ने जो बचा हुआ काम है इसे 23 डेज में किया है तो 23 डेज में और B का एक दिन का काम है 9, तो 23 इंटू 9 कर लेंगे, 9 इंटू 3 होगा, 27, 2 कहरी, 9 इंटू 280, 18 ओ 2, 20, तो हम ये बता सकते हैं, कि B ने जो बचा हुआ काम किया है, बहे काम था 207, टोटल काम कितना है, 360, 360 में से 207 काम किया है, अकेले B ने, तो 360 में से 207 हम बाहर निकाल देंगे, तो बचेगा 153, अब जे 153 काम होगा, जे, जो जहां से लेकर, जहां तक होगा, जिसको A और B ने, दोनों ने किया होगा, तो A और B, दोनों की efficiency कितनी है, एक दिन की, 9 प्लस 8 करेंगे, तो 17 आ जाएगा, जानिकि दोनों एक दिन में 17 काम करते हैं, तो काम कितना है, 153, तो 153 इंटू, सारी, डिवाइड बाए, 17 आ जाएगा, तो 17 इंटू 9 करेंगे, 153 आ जाएगा, तो हम जे कह सकते हैं, कि जहां से लेकर, जहां तक 9 दिन में दोनों ने काम किया है, तो 9 दिन के बाद A ने शोड़ दिया है, और बचे हुए काम को B ने 23 डेज में पूरा किया है, तो हम जे बता सकते हैं, कि A ने कितने दिनों के बाद काम को छोड़ा है, 9 दिनों के बाद, तो इस question का right answer होगा, 9, option D होगा, इस question का right answer, उमीद चाहता हूँ कि आपको अच्छे से tricks समझा रही हो, ठीक है, और साथ-साथ आप practice जरूर करना, क्योंकि जो चीज समझा आ जाती है, उस पर practice करना बहुत जरूरी है, साथ-साथ practice करोगे, फिर आपको मैस कभी भी नहीं बूलेगा, next question देखिए, A can complete AP sub work alone in 20 days, कहते हैं, कि अकेला A किसी काम को 20 दिन में पूरा करता है, ठीक है, B can do it alone in 15 days, और B उसी काम को 15 days में पूरा करता है, and C can complete it alone in 18 days, और C उसी काम को अकेला 18 days में पूरा करता है, ठीक है, B and C started the work together, कहते हैं, starting में B और C काम को शुरू करते हैं, एक साथ, but both were supposed to leave after 4 days, और 4 दिन काम करके दोनों शोड़ देते हैं, the remaining work was done by A, और बचा हुआ काम A करता है, कितने दिनों में बही उनोंने पूशा है, ठीक है, तो सबसे पहले हम total काम को निकाल लेंगे, total काम निकालने के लिए हमें 20, 15 और 18 का LCM निकालना होगा, इन तिनों का LCM होगा बने 80, जैनि 20 into 9 आ जाएगा, 15 into 12 आ जाएगा, और 18 into 10 आ जाएगा, यह होगा एक दिन का काम, जैनि की per day unit work, ठीक है, तो अब उन्होंने बोला है, B and C started the work, तो B का एक दिन का काम है 12, C का एक दिन का काम है 10, तो दोनों का एक दिन का काम कितना आ जाएगा, 22, और दोनों मिलके काम को कितने दिन कालते हैं, 4 days, तो 22 into 4 करेंगे, 88 आ जाएगा, ठीक है, 88 काम इन दोनों ने कल दिया, 4 दिनों में, तो काम टोटल था 180, 180 में से 88 काम इनों ने कल दि तो ए की efficiency क्या है जाने कि एका पर unit work कितना है नाइन तो 92 वर्क करने के लिए 92 बाइन आ जाएगा अब 92 9 से नहीं करता बट जह इंप्रापर फ्रेक्षन है इंप्रापर फ्रेक्षन क्या होती है जिसमें numerator पार्ट बढ़ा होता है डिनामिनेटर से तो डिनामिनेटर शोटा हो होगी तो उसे प्रापर बनाना है प्रापर बनाने के लिए से मिक्स्ट बिद प्रापर होगा तो 9 की multiply ऐसे नंबर से करिए जो 92 से कम-कम बने तो 9 कि इंटू 10 करेंगे 90 बन जाएगा और प्लस 2 करेंगे 92 बन जाएगा तो यह बन जाएगा 10 2 by 9 10 2 by 9 option D होगा इस question का right answer I hope कि आपको अच्छे से question समझ आ गया हो next question देखिए A can do a piece of work in 20 days and B can do it in 25 days if they start the work together but after 6 days A left the work कहते हैं A किसी काम को 20 दिन में पूरा करता है और उसी काम को B 25 दिन में पूरा करता है if they start the work together अगर दुनों मिलके काम को start करते हैं एक साथ but after 6 days 6 दिन के बाद A left the work A काम को short देता है in how many days the total work would be finished तो बताओ कितने दिनों में पूरा काम खतम होगा तो सबसे पहले A काम को अकेले करता है 20 दिनों में और B सेम काम को 25 दिन में पूरा करता है तो सबसे पहले हम total work निकाल लेंगे total work निकालने के लिए हमें 20 और 25 का LCM लेना पड़ेगा जो होगा 100 इसका मतलब A का एक दिन का काम आ जाएगा 5 और B का एक दिन का काम आ जाएगा 4 अब उन्होंने बोला है if they start the work together अगर दोनों मिलके काम को शुरू करते हैं तो दोनों का एक दिन का काम आ जाएगा 9 5 प्लस 4 करेंगे 9 आ जाएगा ठीक है अगर एक दिन का काम 9 है तो 6 डेज का कितना होगा 6 इंटू 9 करेंगे 54 आ जाएगा तो हम जे बता सकते हैं 6 दिन में कितना काम हो गया 54 अब 6 डेज में 54 काम हो गया काम है है प्लस ने सब्सक्राइब करेंगे जाने कि यहां पर अब काम कूं करेगा भी तो बी का एक दिन का काम कितना है फूर काम है कितना 46 बचा हुआ तो 46 बाइफ वर आ जाएगा ठीक है बी करेगा 46 काम को फोर यूनिट पर देखे हिसाब तो 46 बाइफ आफ पूर पर फूर एस सा कर लो 23 into 2 और 2 into 2 जा जाएगा 23 by 2 अब 2 के टेबल में 23 नहीं आएगा तो 23 by 2 आपकी improper fraction है इसे proper में बनाने के लिए नीचे 2 का 2 रहेगा 2 की multiply 12 से करेंगे तो 24 ज्यादा हो जाएगा 11 से करने पड़ेगी 22 आ जाएगा और प्लस बन आ जाएगा तो हम जे कह सकते हैं कि 46 काम जां 23 by 3 काम को कितना टाइम लगा 11 बन बाई 2 तो टोटल काम कितने दिनों में तो 6 प्लेस 11 होगा 17, 17 बन बाई 2 होगा इस question का right answer, जहां फिर हम जे बता सकते हैं कि total work जो 100 है, 100 work को करने के लिए कितना समय लगा? 17 and half days, तो option B होगा इस question का right answer. next question देखिए, A and B can complete a piece of work in 24 and 36 days respectively, कहते हैं कि A किसी काम को 24 days लगाता है और B same काम को 36 days लगाता है, ठीक है? they start the work, but 3 days before completion of work, A left, कहते हैं कि दोनों काम को start करते हैं, but काम खत्म होने से 3 दिन पहले A काम को short देता है, in how many days will the total work be completed, तो बताओ total काम कितने दिनों में खत्म हुआ होगा, तो देखिए मैं थोड़ा trick से समझाता हूँ आपको, हम मान लेते हैं जहां से लेकर, जहां तक होगा, total काम, ठीक है, जहां पर start होगा और जहां पर खत्म हो जाएगा, खत्म होने से 3 दिन पहले, मान लेते हैं, जह होंगे 3 दिन पहले, A शोड़ देता है, तो यह काम जो आगे है, इसको B ने finish किया होगा, इसका मतलब पीशे बाला काम A और B दोनों ने किया होगा, ठीक है, I hope क आपको यह इतना सा concept समझा आ गया हो, बाकी हम पहले total काम निकाल लेंगे, 24 और 36 का LCM होगा, 72, जाने कि total काम होगा 72, जिसमें A का एक दिन का काम होगा 3, और B का एक दिन का काम होगा 2, ठीक है, अब उन्होंने बोला था, they start the work, but 3 days before completion of work, काम खत्म होने से 3 दिन पहले, A ने ने शोड़ा था जहां पर, इसका मतलब A के बाद जो काम 3 दिन किया है, वो B ने किया है, तो 3 दिन का काम, B एक दिन में कितना काम कर रहा है, 2, तो 3 into 2, जाने कि J काम किया होगा कितना, 6, काम total है कितना, जहां से लेकर जहां तक, 72, जिसमें जहां से लेकर जहां तक, 6 काम हो होगा तभी एने जहां पर शोड़ा होगा ठीक है तो 66 काम को दोनों ने किया होगा तो दोनों का एक दिन का काम कितना है थ्री ओर टू फाइब जाने कि 66 वाइब आ जाएगा तो जे मिक्स्ट फ्रेक्शन में बनाएंगे फाइब इंटू थर्ति फाइब 5 और 65 और जीट न से बर घ्राइब जाया गठीक है जो लास्त में बचा हुगा काम वी ने किया प्लस दोनोंने मिलके कितने दिन लगाए है 13 बन बाए 5 तो टोटल डेज कितने बन गए 13 और 3 16 16 बन बाए 5 डेज लगे टोटल काम को खत्म करने में ठीक है जह important question है important question से है क्योंकि इस question में opposite बताया गया है कि काम खत्म होने से पहले ठीक है ऐसे बोलते हैं कि काम start होने के पांच दिन बाद जान दस दिन बाद ये शोड़के चला जाता है लेकिन इसमें काम खत्म होने से पहले before बोला है ठीक है इसलिए जह important है I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो तो इस question का right answer है option B next question देखिए A and B work together can complete a job in 24 days कहते हैं कि A और B दोनों मिलके किसी काम को 24 days में पूरा करते हैं A alone can complete it in 32 days कहते हैं कि अकेला A इस काम को 32 days में पूरा करता है both of them work together for 8 days and then A left कहते हैं कि दोनों मिलके 8 दिन काम को करते हैं और फिर A short देता है the number of days B will take to complete the remaining work तो बताओ बचा हुआ काम B कितने दिनों में पूरा करेगा तो देखिए A plus B दोनों मिलके किसी काम को 24 days में पूरा करते हैं तो सेम काम को अकेला A कितने दिन में करता है 32 days में तो जहां से सबसे पहले हम total work निकाल लेंगे total work निकालने के लिए हमें 24 और 32 का LC में निकालना होगा 24 और 32 का LC में होगा 96 जाने कि A और B दोनों मिलके 96 काम को 24 days में करते हैं तो A और B का एक दिन का काम आ जाएगा 4 24 इंटो 4 करेंगे 96 तो A का एक दिन का काम आ जाएगा 3 अब A और B दोनों का एक दिन का काम 4 है अकेला A का एक दिन का काम 3 है तो 4 में से 3 जाने कि A प्लस B में से A को निकालेंगे तो बचेगा कौन B तो B का एक दिन का काम आ जाएगा एक क्योंकि 4 में से 3 जाएगा तो बना जाएगा ठीक है B की efficiency हमने निकाली एक दिन की अब question में उन्होंने ये बोला था both of them जाने कि A और B दोनों मिलके काम को आठ दिन करते हैं तो A और B का एक दिन का काम कितना है 4 आठ दिन करेंगे तो 8 इंटू 4 हो जाएगा जाने कि 32 वर्क टोटल वर्क है 96 तो remaining वर्क कितना रह जाएगा 96 में से 32 को माइनस कर देंगे बचा हुआ काम रह जाएगा 64 अब उन्होंने बोला है कि जो remaining वर्क रह जाएगा जाने कि 64 वर अगर एक दिन में एक काम कर रहा है तो 64 काम को कितने दिन लगाएगा 64 बाइबंद करेंगे 64 ही आ जाएगा अगर B इन में एक काम कर रह तो 64 दे में 64 काम कर करेंगा आप्शन भी होगा इस क्वेशन का रैट अंबसे अर नेस्ट ग्वेशन देखिए ए A, B, and C can do a piece of work in 20, 25, and 30 days respectively कहते हैं कि A, B, और C किसी काम को 20 दिन में, 25 दिन में, और 30 दिन में पूरा करते हैं ठीक है they start the work together तीनों मिलके काम को शुरू करते हैं after two days of start of work दो दिन बाद start होने के काम, दो दिन बाद A left, and three days after A, और तीन दिन, A के तीन दिन बाद B left, B भी शोर देता है in how many days the total work would be finished, तो बताओ total काम कितने दिनों में खत्म हुआ होगा तो सबसे पहले हम total का बर्क निकाल लेते हैं, 20, 25 और 30 का LCM होगा 300 जाने कि हम J कह सकते हैं कि total काम होगा 300, जिसको A 20 दिन में पूरा करता है, तो B का एक दिन का काम हो जाएगा 15, सारी A का, और B का हो जाएगा 12, और C का हो जाएगा 10, ठीक है? अब देखिए, they start the work together, अब तीनों एक साथ काम को स्टार्ट करते हैं, तो तीनों का एक दिन का काम कितना होगा 15, 12, 27, और 10, 37, तीनों का एक दिन का काम है 37, after two days, start up work A left, दो दिन के बाद A शोड देता है, तो इसका मतलब दो दिन तीनों काम करते हैं पहले, तो 37 एक दिन में कर रहे हैं, तो दो दिन करेंगे 37 into 2 होगा, 74, अब जहां पे A शोड देगा, जे काम किया, A प्लस B प्लस C, तीनों ने, अब A शोड देगा, तो कौन करेग बी प्लस C, और B प्लस C का एक दिन का काम कितना है, तो वैलव और 10, 22, तो 22 into, अब उन्होंने कहा है कि A के शोडने के तीन दिन बाद, बी भी शोड देता, इसका मतलब तीन दिन तक बी भी करेगा, तो 22 into 3 करेंगे, 66 आ जाएगा, अब B ने भी शोड दिया, अब बचा हु 140 काम हो गया, टोटल काम है 300, 300 में से 140 काम हो गया है, बचा हुआ काम कितना रह गया, 160, अब 160 काम को कौन करेगा, A ने भी शोड दिया, B ने भी शोड दिया, C करेगा, तो C का एक दिन का काम है 10, तो 160 काम करने के लिए C कितने दिन लगाएगा, 16 तो टोटल काम करने के लिए कितने दिन लगे देखिए दो दिन किया A प्लस B प्लस C तिनों ने फिर A ने शोड़ दिया फिर A के शोड़ने के बाद तीन दिन B और C दोनों ने किया फिर B ने शोड़ दिया और फिर बचा हुआ काम C ने किया कितने दिन 16 दिनों में ठीक है तो टोटल काम कितने दिनों में खत्म हुआ 21 डेज में I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो अच्छे से समझ आ रहा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेर जरूर करना ठीक है तो इस question का right answer है option D next question देखिए A can do a certain work in 15 days and B can do 1 third of the same work in 10 days कहते हैं कि A किसी काम को 15 दिन में पूरा करता है और B उसी काम के 1 third को 10 दिन लगाता है A किसी काम को पूरा 15 दिन में करता है और B उसी काम के 1 third को 10 दिन लगाता है ठीक है तो देखिए B अगर किसी काम के थर्ड हिस्से को 10 दिन लगा रहा है मतलब 3 में से 1 काम अगर वो 10 दिन में कर रहा है तो 3 में से 2 काम को 20 दिन में करेगा तो 3 में से 3 काम को 30 दिन में तो जहा A and B work together for six days, क्याते हैं कि A और B दोनों मिलके काम को 6 दिन करते हैं, तो पहले एक total काम निकालेंगे, 15 और 30 का LC मा आ जाएगा 30, जाने कि 15 into 2 करेंगे 30, और 30 into 1 करेंगे 30, और A का एक दिन का काम 2 है, और B का एक दिन का काम 1 है, तो A और B दोनों का एक दिन का काम कितना आ जाएगा, 2 प्लस 1, 3, अब उन्होंने बोला है, कि A और B दोनों मिलके काम को कितने दिन करते हैं, 6 देज, तो एक दिन का काम 3 है, 6 देज काम करेंगे, तो कितना कल देंगे, 18, 18 काम होने के बाद, A leaves, A शोड़ देता है, तो 30 काम टोटल है, टोटल में से 18 काम हो गया, काम बचा कितना 12, B complete the remaining work with C in 8 days, कहते हैं कि B, C के साथ मिलके, 8 दिन में काम खतम करता है, काम बचा कितना है 12, अब B का एक दिन का काम कितना है, बन, इसका मतलब B का 8 दिन, B और C दोनों करेंगे 8 दिन, तो B भी 8 दिन करेगा, C भी 8 दिन करेगा, तो काम टोटल बचा है 12, अब B 8 दिन करेगा, तो B का एक दिन का काम है, एक 8 दिन का काम हो जाएगा 8, इसका मतलब 12 काम टोटल है, जिसमें B ने कितना कर दिया, 8, और 12 में से 8 अगर B ने किया है तो C को कितना करना पड़ेगा 4 ठीक है 4 काम करना पड़ेगा लेकिन 4 काम करने के लिए C भी 8 days लगा रहा है क्योंकि उन्होंने बोला है B और C दोनों मिलके 8 days लगाते हैं तो B भी 8 लगा रहा है C भी 8 लगाएगा काम किया है B ने 4 तो days लगाए है 8 तो 4 by 8 होगा 0.5 तो 0.5 होगी C की efficiency जाने कि C का एक दिन का काम अब उन्होंने पूशा क्या है कि A और C together can complete the original work original work कितना है 30 तो 30 को A और C दोनों मिलके A की efficiency कितनी है 2 और B C की efficiency हमने निकाल ली 0.5 तो 2 plus 0.5 करेंगे 2.5 आ जाएगा तो 30 divided by 2.5 करेंगे develop days आ जाएगे ठीक है तो हम जे बता सकते हैं कि A और C 30 काम को 12 दिन में पूरा करेंगे option A होगा इस question का right answer I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो next question देखिए शाम और सुन्दर can do a piece of work in 16 and 24 days respectively कहते हैं शाम और सुन्दर किसी काम को 16 दिन में और 24 दिन में पूरा करते हैं शाम started the work alone and after 10 days सुन्दर joined him कहते हैं शाम काम को अकेले स्टार्ट करता है और 10 दिन के बाद सुन्दर भी शाम को जाइन कर लेता है उस काम को ठीक है and the do worked together till the completion of work और दोनों काम खत्म होने तक करते रहते हैं काम but was the total time for the work to be completed तो बताव पूरा काम कंप्लीट करने के लिए total समय यानि कि total days कितने लगे तो देखिए शाम किसी काम को 16 days में पूरा करता है और सुन्दर उसी काम को 24 days में पूरा करता है ठीक है तो सबसे पहले 16 और 24 का LCM ले लेंगे जो होगा 48 जानि की शाम का एक दिन का काम होगा 3 और सुन्दर का एक दिन का काम होगा 2 अब उन्होंने बोला है शाम started the work alone and after 10 days सुन्दर जाइंड है शाम अकेले काम को start करता है तो शाम का एक दिन का काम कितना है 3 तो शाम कितने दिन काम करता है 10 days अकेले तो काम कितना हो गया 30 10 days में 30 काम हो गया ठीक है काम total है कितना 48 48 काम में से 30 काम अकेला शाम नेकल दिया अब बचा हुआ काम कितना है 48 minus 30 करेंगे तो 18 काम रह जाएगा जिसको सुंदर भी जाइन कर लेगा शाम के साथ तो शाम और सुंदर का एक दिन का काम कितना होगा 3 प्लस 2 5 जाने कि 18 काम को अब कौन करेगा दोनों मिलके तो दोनों मिलके एक दिन में 5 काम कर रहे हैं 18 काम करने के लिए उन्हें 5 x 3 15 प्लस 3 18 तो 3 3 by 5 देज लगेंगे ठीक है अब उन्होंने पुछा है टोटल काम को कितना समय लगा 18 काम को लगे 3 3 by 5 देज और 30 काम को लगे हैं 10 देज तो टोटल 10 प्लस 3 3 by 5 देज लगे हैं तो 10 प्लस 3 करेंगे 13 13 3 by 5 देज टोटल लगे हैं 48 एट काम करने को उमीद चाहता हूं कि आपको अच्छे से समझ आ रहा हो ठीक है तो थर्टीन थरीवाई फाइब आप्शन ए होगा इस क्वेशन का राइट अंसर next question देखिए a alone can finish a task in 30 days कहते हैं कि अकेला a किसी काम को 30 दिन में पूरा करता है he worked for 6 days on the same task और बहुत 6 दिन उस task को करता है and then b finish it in 24 days और फिर जो बच जाएगा उसे b कतम करता है 24 दिन में in how many days can a and b together finish the task बताओ a और b दोनों मिलके उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे देखिए a किसी काम को 30 दिन में पूरा करता है तो जहां से सबसे पहले हम a's बंडे वर्क निकाल लेंगे a का एक दिन का काम अगर a 30 दिन में पूरा काम कर रहा है तो a का एक दिन का काम कितना होगा बंडे 30 जाने की 30 में से 1 ठीक है लेकिन he works for 6 days एक करता कितने दिन है शे दिन अगर a एक दिन में बंडे 30 कर रहा है तो a का 6 दे वर्क कितना होगा 6 बंडे 30 तो 6 इंटू 5 जाने की बंडे 5 हम जे कह सकते हैं कि 5 में से एक काम a कर देता है और बचा काम कितना रमेनी बर्क कितना रह जाएगा 5 में से एक किया है तो बचा कितना 5 में से 4 जां फिर आप ऐसा कर सकते हो बंड होगा total काम तो बंड में से हुआ कितना है बंड़ 5 तो 5 में से बंड जाएगा 4 4 by 5 रह जाएगा तो 4 by 5 काम को B finish कर रहा है 24 days में जाने की 4 by 5 पार्ट आफ बर्क डन बाय बी डन कर रहे हैं ऐसे कितने दिन में 24 डेज में तो जहां से हम बी का टाइम निकाल लेंगे 20 बर्क तो बी का टोटल बर्क कितने दिन में हो जाएगा 24 4 बाय 5 इस साइड आएगा तो 5 बाय 4 आजाएगा 4 इंटू 6 होगा 24, 6 इंटू 5 होगा 30, अब हम जे बता सकते हैं कि अकेला A उस काम को 30 दिन में कर रहा है तो B भी अकेला उस काम को 30 दिन में कर रहा है अब उन्होंने पूछा है दोनों मिलके काम को कितने दिन में पूरा करेंगे तो सबसे पहले 30 और 30 का उस्सिम क्या होगा 30 ही, इनकी एफिसेंशी क्या आजाएगी 1 बन A का एक दिन का काम 1 है B का भी एक दिन का काम 1 है तो दोनों का एक दिन का काम कितना हो गया 2, काम टोटल है कितना 30, तो 30 बाय 2 होगा 15, तो हम जे कह सकते हैं दोनों मेरके इस काम को 15 दिन में पूरा करेंगे option D हो का इस question का right answer next question देखिए P and Q can do a work in 12 days and 16 days respectively कहते हैं P और Q किसी काम को 12 days और 16 days में पूरा करते हैं P started working alone P start कर देता है अकिला काम करना after how many days should Q work with P so that the work is finished in 9 days कहते हैं कि P किसी काम को 12 दिन में करता है Q उसी काम को 16 दिन में करता है P started working alone P काम को अकेले start कर देता है after how many days should Q work with P कहते हैं कि कितने दिनों के बाद Q P के साथ काम करना शुरू करता है जब कि total काम जो है बो 9 दिन में पूरा हो जाता है ठीक है तो सबसे पहले हम total काम निकाल लेंगे 12 और 16 का LCM होगा 48 तो हम जहां से यह बता सकते हैं P की efficiency होगी 4 और Q की efficiency होगी 3 अब question को द्यान से समयना अब उन्होंने बोला है कि P अकेला काम शुरू कर देता है कुछ दिनों के बाद Q काम को शुरू करता है P के साथ तो जो काम पूरा कितने दिन चलता है 9 दिन अब P ने अकेले start किया था तो P Q के साथ भी करेगा और केले भी करेगा जाने की P ने continue 9 दिन काम किया है तो हम जहां से P का काम निकालेंगे 9 दिन काम किया है तो P की efficiency कितनी है जाने की एक दिन का काम कितना है 4 तो 9 इंटू 4 करेंगे 36 total काम कितना है 48 तो 48 में से 36 काम किस ने कल दिया P ने, तो Q कितना काम करेगा 48 में से 36 जाएगा तो 12, Q की Efficiency, जाने की Q का एक दिन का काम कितना है, 3, तो 12 खाम करने के लिए Q को कितने दिन लगेंगे 4 देज, इसका मतलब Q ने 4 दिन काम किया है, बट काम चला कितने दिन है, 9 डेज टोटल Q ने 4 दिन काम किया है तो इसका मतलब यह है Q ने 5 दिनों के बाद काम शुरू किया है तभी 9 में से 5 जाएगा 5 दिनों के बाद किया होगा तो 4 दिन किया होगा तो इस question का right answer क्या होगा option D आई होग या आपको अच्छे से समझ आ गया हो इस question को हम hit and trial से भी करेंगे hit and trial method से hit and trial जाने की option लेकर अब देखिए P और Q का काम P और Q का काम 12 और 16 total काम आ गया है कितना 48 तो P की efficiency आ गई 4 Q की efficiency आ गई 3 अब option हमने D ही लिया है 5 days उन्होंने पूशा है बोला है कि P started working alone after how many days should Q work with P कितने दिनों के बाद Q P के साथ काम करेगा कि जो total काम है बहे 9 days में पूरा हो जाएगा तो हमने option D लिया है हम J कह सकते हैं कि P जो अकेला काम कर रहा है बहे 5 दिन अकेले करेगा तो P का एक दिन का काम 4 है 5 दिन करेगा तो 20 काम कर देगा उसके बाद Q भी जाइन कर लेगा तो P और Q का एक दिन का काम कितना है 7 तो 5 दिन अकेले पी ने कर लिया है total 9 days लगे है तो इसका मतलब 4 दिन जे दोनों करेंगे 7 into 4 करेंगे 28 20 काम J हो गया 28 काम जहांपे हो गया 20 plus 28 काम जाने की 48 काम हो गया कितने दिनों में 5 plus 4 इकल टू 9 days में और question में भी 9 ही दिया था I hope कि आपको दोनों मैथल अच्छे से समझ आ गए हो next question देखिए P can do a piece of work in 10 days कहते हैं कि P किसी काम को 10 दिन में पूरा करता है after working for 4 days P left the work कहते हैं 4 दिन काम करने के बाद P काम को short देता है and Q complete the remaining work in 9 days और बचे हुए काम को Q 9 दिन में पूरा करता है if they had work together from the beginning कहते हैं कि अगर दोनों मिलके काम को starting से करे एक साथ how many days would they have taken to complete the work तो बताओ total work दोनों मिलके कितने दिनों में पूरा कर देंगे ठीक है तो P देखिए P किसी काम को 10 दिन में पूरा करता है तो P का 1 days work कितना आ जाएगा P is 1 day work का जाएगा अगर 10 दिन में पूरा काम करता है तो एक काम करने के लिए उसे 1 by 10 days लगेंगे जानिकि 10 में से 1 दिन लगेगा ठीक है after working for 4 days तो P 4 दिन काम करता है 4 दिन के बाद शोड़ देता है तो जहां से P का 4 day work निकाल लेंगे अगर एक दिन में 1 by 10 करता है तो 4 days में 4 by 10 आ जाएगा ठीक है जह 2 से कट जाएगा जह 5 से कट जाएगा तो 2 by 5 काम जानिकि 5 में से 2 काम आ जाएगा पी का 4 दिन का एंड क्यूच अब जहां से पहले बर्क रेमेंनिंग कितना रह जाएगा रेमेंनिंग बर्क रह जाएगा 5 में से 2 हो गया तो 5 में से 3 रह गया जानिकि 3 by 5 रह जाएगा तो हम ये कह सकते हैं 3 by 5 बर्क को ग्यूच कोलता है तो जहां से Q का बंडे इस बर्क निकाल लेंगे Q बंडे बर्क तो बहें बन जाएगा 9 इंटू 5 बाई 3 तो 3 इंटू 3 9 होगा तो 5 इंटू 3 15 जाने की हम यह बता सकते हैं कि P ने जिस तरह से काम पूरा किया 10 दिन में उसी तरह से Q काम को 15 दिन में पूरा करता है अकेले ठीक पूरा करेंगे तो देखिए 10 और 15 कालषियम आ जाएगा 30 जाने कि P की Efficiency आ जाएगी 3 और Q की Efficiency आ जाएगी 2 तो 3 प्लस 2 करेंगे 5 5 होगा P और Q का एक दिन का काम तो टोटल काम कितना है 30 तो एक दिन में 5 हो रहा है कितने दिन में 30 हो जाएगा 5 इंटू 6 करेंगे 30 तो हम जे बता सकते हैं P प्लस Q किसी काम को 30 दिन में तो सारी 6 6 देज में पूरा कर देंगे ठीक है तो अप्शन C होगा इस क्वेशन का राइट आंसर है आज के लिए इतना ही रखते हैं नेस्ट वीडियो में हम किसी और टाइप पे चर्चा करेंगे ठीक है आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो अच्छे से समझ आई हो तो वीड प्रेक्टिस के लिए तो मिलेंगे नेस्ट वीडियो में आज के लिए इतना ही थैंक्यू कुलास